Hello everyone, welcome back to my channel parenting and education. आज बहुत दिनों के बाद मैं एक Parenting वीडियो के साथ आई हूँ। आज के वीडियो में मैं आपको ऐसे स्कूल के बारे में बताऊंगी जिनमें आप अपने बच्चों को अच्छे से अच्छे education प्रोवाइड कर सकते हो, वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। जी हाँ, इंडिया में ऐसे बहुत से गवर्नमेंट स्कीम है जिनके अंडर आप अपने बच्चों को एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा सकते हो। क्योंकि रिसेंटली मैंने RTE पर एक सीरीज़ की है, RTE means right to education act, जिस एक्ट के अंतर्गत सभी प्राइवेट स्कूलों में ऐसे गवर्नमेंट स्कीम होती है जिनसे बच्चे फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं। और मैंने नोटिस किया है कि बहुत से पेरेंट्स को अभी भी नहीं पता है कि RTE के अलावा भी गवर्नमेंट के ऐसे बहुत से स्कीम है जिनमें आप अपने बच्चे को फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ा सकते हो। सो, आज के वीडियो में हम इसी टॉपिक पर डिटेल बात करेंगे। फ्रेंड्स, उससे पहले मेरी एक छोटी रिक्वेस्ट है, अगर आपको Parenting और एजुकेशनल पर और अच्छे अच्छे वीडियो देखने हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए, क्योंकि अगर आप बेल आइकन को हिट करते हो तो इससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी और आपको Parenting के अच्छे अच्छे वीडियो भी देखने को मिलेंगे। चलो तो आज का वीडियो शुरू करते हैं। सो नंबर वन पे आता है kendriya vidyalaya। kendriya vidyalaya India के टॉप मोस्ट एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में से एक है जिसे केंद्र सरकार चलाती है और kendriya vidyalaya को भी सेंट्रल गवर्नमेंट स्कूल भी कहती है। kendriya vidyalaya के टोटल स्कूल 900 के ऊपर है और हर एक इंडिया के हर एक स्टेट में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में इसकी दो या तीन से ऊपर ब्रांचेस होती है। kendriya vidyalaya उन स्टूडेंट के लिए है जिनके पेरेंट्स गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, जिनकी ट्रांसफ़र होती है, क्योंकि अगर बीच में ट्रांसफ़र हुई तो बच्चे को दाखिला मिलना बहुत डिफिकल्ट होता है। यही धारणा सोचकर kendriya vidyalaya की स्थापना हुई। और kendriya vidyalaya में अलग-अलग रिजर्वेशंस होते हैं जिनके थ्रू बच्चों को एडमिशन मिलती है। और यहाँ पर जो बोर्ड होता है वो सीबीएसई पैटर्न होता है और यहाँ पे स्टैंडर्ड फर्स्ट से लेके ट्वेल्थ तक पूरी फ्री पढ़ाई होती है। गर्ल्स के लिए पूरी फ्री education होती है, लेकिन बॉयज़ के लिए नाइन्थ स्टैंडर्ड से कुछ उनकी महीने की फ़ीस लगती है। kendriya vidyalaya का education एकदम टॉप मोस्ट education है और यहाँ के जो टीचर्स हैं वो बहुत एक्सपर्ट्स होते हैं, पीएचडी लेवल के टीचर्स होते हैं। और अगर बच्चे आगे चल के ट्वेल्थ पास होके किसी इंस्टीट्यूट में काम करते हैं तो उनको देखने वाला जो नज़रिया होता है ये kendriya vidyalaya का है तो वो भी अलग होता है, क्योंकि kendriya vidyalaya में स्टडीज़ के अलावा एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी विशेष ध्यान देते हैं और यहाँ पर बच्चों के ओवरऑल डेवलपमेंट के बारे में भी सोचते हैं। अगर आपको आपके बच्चों को एक अच्छा education प्रोवाइड करना है तो kendriya vidyalaya भी एक अच्छा ऑप्शन है। Number two, RTE school. Actually RTE school कोई होता नहीं है, पर RTE के act through means right to education act through किसी भी प्राइवेट स्कूल में 25% कोटा होता है जिनमें आप अपने बच्चों को एकदम फ्री education दे सकते हैं।
RTE के थ्रू जिन भी बच्चे उनकी इकोनॉमिक कंडीशन पुअर है, वैसे बच्चों को स्पेशल रिजर्व होता है। इसके अलावा S C, S T, O B C इनके इनके बच्चों के लिए भी स्पेशल रिजर्वेशन होता है। और जिनकी एनुअल इनकम एक लाख से कम हो, जो पर्सनली हैंडीकैप स्टूडेंट हो, जो डिवोर्स पेरेंट्स के बच्चे हैं, सिंगल पेरेंट्स के बच्चे हैं, उनको भी स्पेशल रिजर्वेशन होता है, जिनके बच्चे free of cost private school में पढ़ सकते हैं। फ्रेंड्स, RTE 25% free education, इस पर मैंने स्पेशल सीरीज़ बनाई है। यहाँ पर मैंने हर एक टॉपिक पर सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाए हैं। सो आप प्लीज़ प्लेलिस्ट में जाके सारे वीडियो चेक कीजिए या वीडियोस की लिंक पे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। नंबर थर्ड पे आता है नवोदय विद्यालय, जिसे जे एन वी के नाम से भी जाना जाता है। नवोदय विद्यालय पूरे भारत में 661 इनकी शाखाएं हैं और नवोदय के विद्यालय अलग होते हैं, जिनमें रेसिडेंशियल साथ साथ हॉस्टल की फैसिलिटी होती है। नवोदय विद्यालय शहर से दूर गांव में बसे होते हैं और इस विद्यालय में ग्रामीण भागों के स्टूडेंट पर विशेष ध्यान दिया जाता है। और यहाँ पे सिक्स टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक पढ़ाई होती है और इनकी जो सिक्स स्टैंडर्ड में इंटेक होती है, यहाँ पर 80 स्टूडेंट की सीट रिजर्व होती है। नवोदय विद्यालय का जो बोर्ड होता है वो सी बी एस ई बोर्ड होता है और यहाँ पे तीन लैंग्वेज से आप पढ़ाई कर सकते हो। नवोदय विद्यालय पर मैंने सेपरेट वीडियो बनाया है, तो आप प्लीज़ एक बार वो वीडियो ज़रूर देख लीजिए, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। Number four, Sainik school. Sainik school ये भी इंडिया के टॉप मोस्ट education इंस्टीट्यूट में से एक है। यहाँ पर भी सी बी एस ई बोर्ड के द्वारा पढ़ाई की जाती है। यहाँ पर बच्चे सिक्स टू ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक पढ़ाई कर सकते हैं, जिनमें बच्चों को, गर्ल्स को, स्पेशली गर्ल्स को एकदम फ्री education होता है और जो बॉयज़ होते हैं उनको फ़ी लगती है। पूरे भारत में Sainikschool की शाखा है थर्टी वन और Sainikschool इसीलिए बनाया है कि जिन भी बच्चों को आगे जाके डिफेंस मिलिट्री में जाना है तो उनको पहले से वो उस टाइप का education दे देना है ताकि वो पहले से प्रिपेयर्ड रहे और आगे जाके वो डिफेंस या मिलिट्री सर्विस में अपना फ्यूचर कर पाए। Sainikschool में भी डिफरेंट तरह की कैटेगरी में रिजर्वेशन होता है, जैसे S C, S T, O B C और जिन भी पेरेंट्स डिफेंस में थे, मिलिट्री में थे, उनके लिए स्पेशल कोटा होता है जिनके थ्रू बच्चे एडमिशन कर सकते हैं। और यहाँ पर भी अगर आपको एडमिशन कराना है तो क्लास सिक्स से लेके ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक आप एडमिशन करा सकते हो। Sainikschool में रहने खाने की भी सुविधा होती है और इनकी जो एनुअल फ़ी होती है वो नियर अबाउट एक लाख होती है। लेकिन अगर देखा जाए तो उनको स्कॉलरशिप या फिर जो बच्चे, जो बच्चे के पेरेंट्स अगर मिलिट्री में वगैरह डिफेंस में है तो उनको तो एकदम free of free of education होता है, मीन उन, उनको किसी प्रकार की फ़ी नहीं भरनी पड़ती है। And number last, StateGovermentschool.
फ्रेंड्स, इंडिया में जितने भी स्टेट है तो स्टेट की हर एक इसकी डिस्ट्रिक्ट वाइज या स्टेट वाइज उनकी गवर्नमेंट स्कूल होती है। आजकल देखा जाए तो प्राइवेट स्कूल का इतना इतना प्रभाव है कि प्राइवेट स्कूल के सामने गवर्नमेंट स्कूल की कोई वैल्यू नहीं करती है। बट ऐसा नहीं है, गवर्नमेंट स्कूल में भी अच्छी पढ़ाई होती है, लेकिन अगर आपका आप थोड़ा सा पॉइंट ऑफ व्यू चेंज करें तो गवर्नमेंट स्कूल में भी आप अपने बच्चों को पढ़ाई कर सकते हैं, क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में बहुत से ऐसी सुविधा है जो प्राइवेट स्कूल में नहीं देते हैं। अगर प्राइवेट स्कूल की अगर फ़ीस की बात करें तो प्राइवेट स्कूल में इतनी फ़ीस होती है कि अगर हमारे बच्चों का गवर्नमेंट स्कूल में पूरा education हो जाए उतनी एक साल की उनकी फ़ी होती है। लेकिन आजकल नज़रिया पूरा चेंज हो गया है। हर एक पेरेंट को लगता है कि हमारे बच्चे के एडमिशन हम प्राइवेट स्कूल से करें, एक अच्छे स्कूल से करें। मीन्स जितनी ज़्यादा प्राइवेट स्कूल की फ़ी होती है, पेरेंट्स को लगता है कि उतनी वहाँ की education भी उतनी ही अच्छी होती है, बट ऐसा नहीं है। गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे भी आजकल बहुत आगे हैं और आगे चल के ये बच्चे Kendriya Vidyalaya या नवोदय विद्यालय के बच्चे आगे चल के आईएएस भी बनते हैं, क्योंकि आईएएस में अगर आप रिकॉर्ड देखा जाए तो वहाँ पे फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट बच्चे जो आते हैं वो केंद्रीय और नवोदय विद्यालय से आते हैं। तो आजकल की ये सोच कि गवर्नमेंट स्कूल के बच्चे बिल्कुल भी होशियार नहीं होते हैं, प्राइवेट्स के स्कूल होशियार होते हैं, प्राइवेट स्कूल के बच्चे होशियार होते हैं, वही चल के आगे बढ़ते हैं, तो ऐसा सोचना भी गलत है। सो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में मैंने आपको इंडिया के पांच ऐसे स्कूल बताए हैं जिनमें आप अपने बच्चे को फ्री education दे सकते हो। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का वीडियो अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेटिव लगा है। अच्छा लगा है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करके चैनल को जितना हो सके सब्सक्राइब कीजिए, इससे मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगी। चलो फिर मिलते हैं एक नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Bye, take care.